Dear students, welcome back to my YouTube channel. इस video में हम Bridge Course के 19वें दिन की activity को समझेंगे और सॉल्व करेंगे। आज की activity का टाइटल है verbs, participle and determiners. And इस activity में आपको verbs, पार्टिसिपल और determiners के बारे में बताया जाएगा। और इस activity के लर्निंग आउटकम है finite verbs and infinitives and participles and gerunds and determiners. यानी आपको इस activity में finite verbs, infinitives, participle, gerunds और determiners के बारे में बताया जाएगा कि ये सब टर्म्स के मीनिंग क्या होते हैं। आज के दिन की जो पहली activity है वह है लर्निंग activity. इसमें हमसे कहा जा रहा है कि teacher writes the sentences on the board, के टीचर आगे आने वाले सेंटेंसेस को बोर्ड पर लिखेगा। Teacher ask student to read them silently, और टीचर स्टूडेंट से कहेगा कि वो उन्हें खामोशी से पढ़े। Teacher ask student about the parts of speech, और टीचर स्टूडेंट से कहेगा और यह सवाल पूछेगा पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में। Student reads the sentences silently and tells the parts of speech. Student आगे आने वाले सेंटेंसेस को साइलेंटली खामोशी से पढ़ेंगे और पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में जो उनसे सवालात पूछे जाएंगे तो वो बताएंगे। तो टीचर ये जो सेंटेंसेस आए हैं तो उनको बोर्ड पर लिखेगा और स्टूडेंट उन्हें पढ़ेंगे। तो फर्स्ट सेंटेंस है कि रीडिंग is my hobby, पढ़ना मेरी हॉबी है। तो यहाँ पर रीडिंग वर्ड को हाईलाइट किया गया है और रीडिंग एक जीरन है। सेकंड है Uma went to Mumbai to find a job, ये उमा मुंबई गई जॉब तलाश करने के लिए। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि टू फाइंड को अंडरलाइन किया गया है और टू फाइंड एक इन्फिनेटिव है। थर्ड है the broken glass injured my foot. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इंजर्ड को अंडरलाइन किया गया है और ये एक फाइनाइट वर्ब है। फोर्थ है the bird is singing melodiously, के बर्ड्स परिंदे सुरीले गा रहे हैं या परिंदा सुरीला गा रहा है। तो सिंगिंग को यहाँ पर अंडरलाइन किया गया है और सिंगिंग एक पार्टिसिपल है। और फिफ्थ है कि my house is being renovated, मेरे घर की रिनोवेशन किए जा रहा है। तो यहाँ पर माई को अंडरलाइन किया गया है और माई एक डिटर्मिनर है। तो ये जितने भी टर्म्स यहाँ पर आ रहे हैं जीरन, इन्फिनेटिव, फाइनाइट, पार्टिसिपल और डिटर्मिनर, तो इसके बारे में हमको आगे बताया जाएगा कि ये एक्चुअल में होते क्या है। नेक्स्ट activity है सॉल्व activity, डेमो activity. इसमें कहा जा रहा है कि teacher explain the definition of gerunds, infinitives, finite verbs, participle and determiners. के teacher gerund, infinitive, finite verb, participle और determiners की डेफिनेशन को बताएगा, एक्सप्लेन करेगा। Teacher ask student to write the definition and sentences, और टीचर स्टूडेंट से कहेगा कि वो आगे आने वाली डेफिनेशन और सेंटेंसेस को नोट करे। और student listen attentively and writes definition and sentences. और स्टूडेंट का ये काम होगा कि आगे आने वाली जितनी डेफिनेशंस और सेंटेंसेस है तो वो उनको गौर से सुने और उनको लिखे।
तो सबसे पहले हमें यहाँ पे जीरन की डेफिनेशन दी गई है कि a gerund is the noun form of a verb that ends with I N G, it is called a verbal noun. कि जीरन होता क्या है? जीरन वर्ब का एक नाउन फॉर्म होता है जो कि I N G से एंड होता है, यानी वर्ब की वो I N G form जो कि नाउन की तरह यूज़ की जाती है तो उसको हम जीरन कहते हैं। I N G actual में वर्ब की एक फॉर्म होती है, लेकिन जब I N G form एक नाउन की जैसे यूज़ किया जाता है तब हम उससे जीरन कहते हैं और इसीलिए उसको वर्बल नाउन भी कहा जाता है। उसकी एग्जाम्पल है कि swimming is the best exercise, swimming एक बेहतरीन एक्सरसाइज है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि स्विमिंग, स्विम वर्ब की I N G form है और ये एक जीरन के तौर पर यूज़ की जा रही है क्योंकि यहाँ पर एक नाउन के जैसा काम कर रहे हैं। सेकंड है कि my dance teacher taught dancing, मेरे डांस टीचर ने डांसिंग नाचना सिखाया। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि डांसिंग एक नाउन के जैसा काम कर रहा है। ये अगरचे एक वर्ब की I N G form है लेकिन ये नाउन के जैसा काम कर रहा है, इसीलिए हम इसको जीरन कह रहे हैं। सेकंड है कि इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव कहते हैं कि an infinitive verb is a base form of the verb, कि इन्फिनेटिव किसी भी वर्ब की बेस फॉर्म होती है। एग्जाम्पल है कि I am teaching my student to read Sanskrit, मैं अपने स्टूडेंट को संस्कृत पढ़ना सिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि टू रीड, रीड वर्ब की बेसिक फॉर्म है, बेस फॉर्म है और ये एक इन्फिनेटिव है। और सेकंड है कि lend him hundred rupees to buy a book, उसे सौ रुपये उधार दो किताब खरीदने के लिए। टू बाय यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वर्ब बाय के बेसिक फॉर्म है, बेस फॉर्म है और इसीलिए ये इन्फिनेटिव है। यहाँ पर हमें बताया नहीं गया है लेकिन इन्फिनेटिव दो टाइप के आते हैं। एक वो इन्फिनेटिव होता है जिसमें टू नहीं लगा हुआ होता है, उसे हम बेयर इन्फिनेटिव कहते हैं, और जिस इन्फिनेटिव में टू लगा हुआ होता है, जैसे यहाँ पर दोनों एग्जाम्पल में दिया गया है, तो उसे हम फुल इन्फिनेटिव कहते हैं। थर्ड है कि finite verb. A finite verb is a type of verb that shows agreement with a subject and can be in the present and past. के फाइनाइट वर्ब, वर्ब की वो टाइप होती है जो कि सब्जेक्ट के साथ एग्रीमेंट दिखाती है और प्रेजेंट और पास्ट में यूज़ की जाती है। सब्जेक्ट के साथ में एग्रीमेंट का मतलब ये है कि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर नाउन है तो वर्ब भी सिंगुलर आए, और अगर सब्जेक्ट प्लूरल हो तो वर्ब भी प्लूरल आए, तो इसी को हम कहेंगे कि सब्जेक्ट के साथ में एग्रीमेंट होता है। आगे एग्जाम्पल में हम उसे देखेंगे। Finite verbs are often groups of words that include auxiliary verb like can, must, have. Finite verb अक्सर वर्ड्स का एक ग्रुप होता है जिसमें ऑक्सिलरी वर्ब भी शामिल है, जैसे can, must और have. Example में देखिए कि the student runs to the teacher, student teacher की तरफ भागता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि स्टूडेंट एक सिंगुलर नाउन है और सिंगुलर नाउन होने की वजह से उसके साथ में जो वर्ब का फॉर्म यूज़ किया गया है तो वो एस या ई एस वाला है।
और इसीलिए रन के एंड पर हम देख रहे हैं कि एस भी लगा हुआ है। अगर स्टूडेंट या स्टूडेंट की जगह पर कोई प्लूरल नाउन होता तो फिर यहाँ पर हम रन्स नहीं यूज़ करते बल्कि रन यूज़ करते और एस वाला फॉर्म यूज़ नहीं करते, क्योंकि सिंपल प्रेजेंट टेंस में वर्ब की एस या ई एस वाली फॉर्म उसी वक्त यूज़ की जाती है जबकि सब्जेक्ट सिंगुलर नाउन हो। तो हम देख रहे हैं कि इस सेंटेंस में सब्जेक्ट के सिंगुलर आने के वजह से वर्ब की फॉर्म चेंज हो रही है, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वर्ब सब्जेक्ट के साथ में एग्रीमेंट कर रहा है। और सेकंड में देखिए कि my mother is a working women, कि मेरी माँ एक वर्किंग वुमन है। तो इस सेंटेंस में भी आप देख रहे हैं कि my mother एक सिंगुलर नाउन है और इसीलिए वर्ब की फॉर्म is use की जा रही है। अगर my mother की जगह पर अगर कोई प्लूरल नाउन होता तो फिर हम यहाँ पर इज़ नहीं बल्कि आर यूज़ करते। तो इज़ भी यहाँ पर एक फाइनाइट वर्ब है क्योंकि वो अपने सब्जेक्ट के साथ में अग्रीमेंट दिखा रहा है। और इसी तरह अगर यहाँ पर पास्ट टेंस होता तो हम वाज या वर यूज़ करते, तो इसे हम पास्ट या प्रेजेंट में भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसीलिए इज़ एक फाइनाइट वर्ब है क्योंकि ये अपने सब्जेक्ट के साथ में अग्रीमेंट बता रहा है, यानी सब्जेक्ट के साथ में चेंज हो सकता है। अगला है participle. A participle is a form of the verb used as either an adjective or a part of certain tenses. Participle verb का वो फॉर्म होता है जिसे या तो एडजेक्टिव के तौर पर यूज़ किया जा सकता है या तो कुछ टेंसेज में एक वर्ब के जैसा भी यूज़ किया जा सकता है। यानी पार्टिसिपल जो वर्ब का फॉर्म होगा तो उसे हम एडजेक्टिव के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं और वर्ब के फॉर्म के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल में देखिए कि I am having lunch right now, मैं इस वक्त लंच कर रहा हूँ। तो हैविंग यहाँ पर एक वर्ब के तरह आ रहा है और ये यहाँ पर पार्टिसिपल है और आईएनजी फॉर्म को हम एक एडजेक्टिव के तरह भी यूज़ कर सकते हैं। और सेकंड है द चिल्ड्रन आर रनिंग, बच्चे भाग रहे हैं। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि रनिंग आईएनजी फॉर्म है और ये एक प्रेजेंट पार्टिसिपल है और वर्ब के जैसा यूज़ किया जा रहा है, लेकिन आईएनजी फॉर्म को हम एक एडजेक्टिव के जैसा भी यूज़ कर सकते हैं। पार्टिसिपल भी दो तरह के होते हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल जो कि आईएनजी फॉर्म होती है और पास्ट पार्टिसिपल जो कि वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। फिफ्थ है determiners. A determiner is a word that modifies, describes और इंट्रोड्यूस अ नाउन। के डिटर्मिनर एक ऐसा वर्ड होता है जो कि किसी नाउन को या तो मॉडिफाई करता है, डिस्क्राइब करता है या उसे इंट्रोड्यूस करता है। यानी डिटर्मिनर की वजह से नाउन और स्ट्रांग हो जाता है सेंटेंस में। अगर कोई कॉमन नाउन है तो हमको मालूम चल जाता है कि हम किस नाउन के बारे में बात कर रहे हैं। किसी नाउन की वो खूबी बताता है, किसी नाउन की उसको डिस्क्राइब करता है, उसके बारे में और ज़्यादा डिटेल देता है या उसकी कोई क्वालिटी बताता है या उसको सेंटेंस में इंट्रोड्यूस करता है, पेश करता है। एग्जाम्पल में देखिए कि the farmer is ploughing the farmland, कि किसान खेत में हल चला रहा है। तो इस सेंटेंस में फार्मर को इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है और इसीलिए उससे पहले द लगाया जा रहा है।
और सेकंड में देखिए कि Vedanti will buy that book, Vedanti उस किताब को खरीदेंगी। तो इस सेंटेंस में देखिए कि बुक को मॉडिफाई किया जा रहा है, डिस्क्राइब किया जा रहा है, क्योंकि इस दुनिया में बुक बहुत सारे हैं और सेंटेंस में लेकिन किसी एक ख़ास स्पेसिफिक की बुक के बारे में बात की जा रही है और उसे स्पेसिफाई करने के लिए यहाँ पर that determiner का यूज़ किया जा रहा है, जिसके ज़रिए सामने वाले को समझ में आ जाता है कि हम किस पर्टिकुलर बुक के बारे में बात कर रहे हैं। तो determiner के वजह से जो नाउन होता है तो वो और ज़्यादा स्पेसिफिक हो जाता है और स्ट्रांग हो जाता है और उसके ज़रिए सामने वाले को समझ में आता है कि किस नाउन के बारे में बात की जा रही है। आगे हमें प्रैक्टिस की activity दी गई है। Teacher writes the sentences on the board, teacher ask student to solve the activity. Teacher board पर कुछ सेंटेंसेस लिखेगा और टीचर स्टूडेंट से कहेगा कि वो activity को सॉल्व करे। और यहाँ पे हमें एक क्वेश्चन दिया गया है और इस क्वेश्चन के आंसर लिखनी है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह है कि find out the verbs from the following sentences and state whether they are finite, gerund, participle और इन्फिनिटिव एटसेट्रा। कि आपको नीचे आए हुए सेंटेंसेस में वर्ब को फाइंड आउट करना है, तलाश करना है, ढूंढना है और फिर बताना है कि वो फाइनाइट है, जीरन है, पार्टिसिपल है या इन्फिनिटिव है। तो फर्स्ट सेंटेंस है कि students are working on a new project. तो इस सेंटेंस में हम देख रहे हैं कि आर एक फाइनाइट वर्ब है और वर्किंग एक प्रेजेंट पार्टिसिपल है, यानी पार्टिसिपल है। सेकंड है कि we will be glad to help you, कि हमें आपकी मदद करके खुशी होगी। तो इस सेंटेंस में बी एक इन्फिनिटिव है और टू हेल्प भी एक इन्फिनिटिव है, लेकिन बी जो है तो वो बेयर इन्फिनिटिव है क्योंकि उससे पहले टू नहीं लगा हुआ है, ये वर्ब का बेस फॉर्म है। और टू हेल्प ये एक फुल इन्फिनिटिव क्योंकि इससे पहले टू लगा हुआ है और ये वर्ब की बेस फॉर्म है। विल एक मॉडल है और यहाँ पर हमें मॉडल बताने के लिए नहीं बताया गया है कि मॉडल भी आपको चिन्हित करना है, लेकिन अगर आपको कहा जाए तो विल भी एक वर्ब की फॉर्म है मॉडल। थर्ड है smoking is injurious to health, के सिगरेट पीना, तम्बाकू पीना सेहत के लिए ख़तरनाक है। तो इसमें हम देख रहे हैं कि स्मोकिंग एक वर्ब की फॉर्म है, आईएनजी फॉर्म है और एक नाउन के जैसा काम कर रहा है, तो इसीलिए स्मोकिंग एक जीरन है, यानी वर्ब की एक ऐसी फॉर्म जो कि नाउन के जैसे काम कर रहा है। और इज़ यहाँ पे एक फाइनाइट वर्ब है और फाइनाइट वर्ब के ताल्लुक से अभी आपको बताया गया है कि वो सब्जेक्ट के साथ में एग्रीमेंट करता है। स्मोकिंग एक सिंगुलर नाउन है और इसीलिए इज़ यहाँ पर आ रहा है। अगर स्मोकिंग की जगह पे कोई प्लूरल नाउन होता तो इज़ नहीं बल्कि आर यूज़ किया जाता। फोर्थ है कि Nirmala likes to learn new things, Nirmala को नई चीज़ें सीखना पसंद है। तो लाइक्स यहाँ पर फाइनाइट वर्ब है और फाइनाइट वर्ब इसलिए है क्योंकि निर्मला एक सिंगुलर नाउन है और सिंगुलर नाउन होने के वजह से उसके वर्ब की फॉर्म भी चेंज हो रही है, वर्ब अपने सब्जेक्ट के साथ में एग्रीमेंट दिखा रहा है। टू लर्न यहाँ पे एक इन्फिनिटिव है और इन्फिनिटिव में भी फुल इन्फिनिटिव क्योंकि उससे पहले टू लगा हुआ है और लर्न एक वर्ब की बेस फॉर्म है।
और फिफ्थ है villagers are finding the best solution for it. तो इस सेंटेंस में आर एक Finite verb है क्योंकि ये विलेजर्स प्लूरल नाउन होने की वजह से इसके फॉर्म भी चेंज हुआ है और फाइंडिंग यहाँ पर प्रेजेंट पार्टिसिपल है और उसके एंड पर आईएनजी लगा हुआ है। अब आगे हमें यहाँ पे लास्ट activity दी गई है, एक्सटेंशन activity, पैरेलल activity. तो इसमें कहा जा रहा है कि fill in the blanks with an appropriate participle, कि आपको नीचे आए हुए ब्लैंक को सही पार्टिसिपल से फिल करना है। तो पार्टिसिपल दो तरह के आते हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल और पास्ट पार्टिसिपल। प्रेजेंट पार्टिसिपल में आईएनजी लगा हुआ होता है और जो पास्ट पार्टिसिपल होता है तो वो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। तो फर्स्ट सेंटेंस है कि we entered a remote village, हम एक अलग थलग गांव में दाखिल हुए, अंदर गए, leaving the main road, main road छोड़कर। तो यहाँ पर लीविंग सही ऑप्शन है। फर्स्ट है the closed shop will open tomorrow, बंद की गई दुकान कल खुलेंगी। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि क्लोज्ड ये करेक्ट ऑप्शन होगा। थर्ड है not knowing the answer I took help from my teacher, के आंसर नहीं जानने की वजह से मैंने अपने टीचर से मदद ली। तो यहाँ पर नोविंग एक करेक्ट ऑप्शन होगा। और फोर्थ है the villagers spotted an injured tiger, के विलेजर्स ने, गांव वालों ने एक ज़ख्मी शेर स्पॉट किया, देखा। तो यहाँ पर फोर्थ में इंजर्ड एक करेक्ट ऑप्शन होगा। और फिफ्थ है Meera tried baking a cake, Meera ने एक केक बेक करने की कोशिश की। तो फिफ्थ में बेकिंग एक करेक्ट ऑप्शन होगा और हमें यहाँ पर यानी फिफ्थ में प्रेजेंट पार्टिसिपल फिल करना है। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के मदद से आप लोगों ने आज की activity को कम्प्लीटली समझा होगा। इसमें जो भी बातें बताई गई है तो उसे आपने अच्छे से समझकर उसके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स लिखे होंगे। अगर फिर भी आप लोगों का कोई डाउट या क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। वीडियो पसंद आए तो उसे ज़रूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स के साथ में शेयर कीजिए और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और एजुकेशनल वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए। I will see you in my next video.